एक दिन लक्ष्मण जी ने प्रभु भगवान से, रामचंद्र जी से उनके पैर को दबाते हुए पूछा कि भैया, सभी लोग आपको भगवान कहते हैं, क्या आप सचमुच में भगवान हैं? प्रभु रामचंद्र जी ने जवाब दिया कि लक्ष्मण, भगवान तो सभी लोग हैं, सबके अंदर वही आत्मा है, सभी वही अविनाशी हैं, अचल है, अटल है, सबके अंदर वही तत्व है, सबके अंदर वो रतन खजाना भरा हुआ है। लक्ष्मण जी पूछा, भैया तो फिर लोग दुखी क्यों हैं, अशांत क्यों हैं, परेशान क्यों रहते हैं, अपने आप को दरिद्रता क्यों महसूस करते हैं, असंतोष क्यों होता है? भगवान राम ने मुस्कुराते हुए कहा, लक्ष्मण, इन सब का कारण अज्ञान है। अज्ञान दशा में आदमी अपने आप को तुच्छ समझता है, अपने आप को दीन समझता है, अपने आप को हीन समझता है। कहते हैं कि जैसे एक भिखारी आदमी हो और वो बक, एक काठ के बक्सा पर बैठा है और उस काठ के बक्सा पर बैठकर आने जाने वाले राहगीरों से अठन्नी चवन्नी का भीख मांगता है, लेकिन उसे यह नहीं पता है कि उस जिस बक्से पर वो बैठा उस बक्से के अंदर सोना से भरा हुआ वो पेटी पड़ा है, लेकिन वो न तो अपने जीवन में कभी खोलता है और न देखता है, बस रोज़ की तरह प्रतिदिन भी वो भीख ही मांगता है। ठीक इसी तरह इस संसार के लोग जो हैं अपने आप को नहीं समझ पाते हैं, उस तत्व को नहीं जान पाते हैं जो अमूलिक है, जो रत्नों का खान है, और उसे न समझने के लिए जीवन भर दरिद्रता महसूस करते हैं, अशांत रहते हैं, अपने को हीन समझते हैं। प्रभु राम ने कहा कि इसी तरह संसार की गति होती है और इसीलिए आदमी दुख पाता है। इन सब का कारण अज्ञान है। जो अपने आप को समझ जाता है, उस तत्व को जान लेता है, वास्तव में उसकी दरिद्रता दूर हो जाती है, उसे संतोष हो जाता है, कभी वह संतोष का शिकार नहीं होता है।